हेलो दोस्तों केस हुआ आप सभी लोग तो आज वीडियों मैं आपको A4 रोयल पास के वीक 3 के सारे मिशन्स डीटेल में एक्स्प्लेंड करूँगा और इजी टिप्स और ट्रिक्स बताऊँगा जिससे आपके मिशन्स जल जल दी कंप्लीट हो जाएंगे अगर आपने वीक 1 करकि वो साइड जाना है फिर से क्लाइम करकि ये साइड आना है जैसे आप एसे 10 बार कर लोगे आपका ही मिशन हो जाएगा फिर नेक्स मिशन है 100 आर्पी पॉइंट के लिए इलाइट लैंड औन एनी रूफट आफ इन सासकोनवा मिलेटर बेस इरेंगल वन टाइम इन क्ल हो जाएगा फिर नेक्स मिशन है इस कार्ड के लिए इलाइट एलिमिनेट एन एनीमी फ्रम हंड्रेड मिटर अवे टू टाइम्स इन क्लासिक मोड तो दोस्तो हमें क्लासिक मोड के अंदर खेलना है रैंक हो या अन्रैंक और दोस्तो एनीमी को 100 मिटर के दूरी से मारना है तो जैसे आप सो मीटर के दूरी से मारते हो फिर आपको ही मिशन हो जाएगा फिर नेक्स but transmission न्हें फिर अजह म quests तो इसका मतलब क्या होता है अगर आप ये mission आपके royal pass के दोस्त के जात करते हूं उसने भी किया ये जो कहा है तो आपके mission के अंदर count हो जाएगा और आप ने किया तो उस case में तो mission है rescue teammates 10 times in classic mode तो दोस्तो rescue का मतलब revive होता है तो आपको total 10 बार आपके दोस्तों को revive करना है classic mode में rank या unrank फिर next mission है 60 RP points के लिए और ये friend bonus है तो friend bonus मतलब अगर आप आपके royal pass के दोस्त के जाती mission complete करोगे तो आपको extra RP points मिलेंगे eliminate 5 enemies with M249 in classic mode तो दोस्तो आप देख सकतों ये M249 है तो इससे दोस्तों आपको 5 enemies मारना है classic mode में rank या unrank फिर next mission है 60 RP points के लिए team boost मतलब दोस्तों अगर आप score के अंदर खेलते हैं तो score ने किसने भी किया तो भी आपकी 026 में add होगा open airdrop 6 times with teammates in classic mode तो आप देख सकतों ये airdrop तो आपको बस दोस्तों ये open करना है total 6 बार या फिर आपकी दोस्तों ने किया तो भी चलेगा classic mode के अंदर फिर next mission है 60 RP points के लिए pick up AKM in 5 matches in classic mode तो आपको दोस्तों ये AKM total 5 match में उठाना है तो आप याद रखो एक match में एक बार उठाते रहो total 5 match में उठा लोगे तो ये mission हो जाएगा फिर next mission है 60 RP points के लिए drive और ride the reindeer shield और flying reindeer two times classic mode frozen kingdom दोस्तों new mode आगया है frozen kingdom आप सभी को पताई हो इस mode के अंदर आपको ऐसे reindeer दिखाई देगा ये reindeer आपको बस दोस्तों total 2 बार चलाना है दो match में तो फिर आपका दोस्तों ये हो जाएगा याद रखे आज़े चलाओ फिर next mission है 60 RP points के लिए week 3 only log into the game on a total of 3 days तो week 3 में आपको बस दोस्तों 3 दिन game को open करना है ये login करना है फिर आपका ही mission हो जाएगा फिर next mission है eliminate one enemy with M416 in classic mode तो आपकी favorite gun से एक enemy मारना है classic mode में rank या unrank फिर next mission है 30 RP points के लिए use a medikit one time in classic mode तो आप देख सकते हैं ये medikit आपको बस ये एक बार लगा नहीं है और last mission है pick up extended quick draw mag one time in classic mode तो आप देख सकते हैं ये extended quick draw mag होते हैं इन में से कौन सा भी एक bus आप उठाओ फिर आपका mission हो जाएगा तो आईजिए थे A4 Royal Pass के week 3 के missions तो इनके लिए एक वीडियो को like कर दे मिलता हूँ मैं आपको week 4 के missions के वीडियो के साथ thanks for watching